बहुत बहुत स्वागत है आपका Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से देखेंगे, आज की क्लास में हम फाइनली rmlau का डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय के जितने भी आपके माइनर के पेपर हुए थे, मैं सभी इस वक्त में सभी का आंसर की प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसमें से मैं सबसे पहला जो आंसर की प्रोवाइड कर रहा हूँ education का पेपर के लेके आ चुका हूँ। ये आपका जो है माइनर का पेपर हुआ था, ऑब्जेक्टिव टाइप का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर था, इसका मैं पूरा आंसर की लेके आ चुका हूँ। सभी विद्यार्थी जो है अपना आंसर की मिला ले, उन्होंने अपने एग्जाम में कितने प्रश्नों के उत्तर जो है सही गोला करके आए हुए हैं, इसका मैं आज पूरा का पूरा आंसर की लेके आ चुका हूँ। इसलिए सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को अपने दोस्तों पर भी शेयर करेंगे, जिससे वो भी आंसर, आंसर की जो है सही से मिला, मिलान कर ले कि उन्होंने अपने एग्जाम में कितने प्रश्नों के उत्तर जो है सही गोला भर के आए हुए हैं। चलेगा हम परसों की ओर हम चर्चा किए ले रहे हैं। पूरा पेपर इस बार आपका माइनर का जितने भी पेपर आपके कराए जा रहे हैं सभी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, सभी आपके mcq बेस्ड क्वेश्चन इस बार के हैं। यदि इसके पेपर की बात करें, education का पूरा का पूरा पेपर है आपका 75 नंबर का, ये भी आपका पेपर था। जैसा कि अन्य पेपर आपने जो है दिए हुए थे लिखित वाले पेपर, 2 घंटे करने को समय मिला हुआ था। जो मैं बुकलेट सॉल्व करा रहा हूँ, क्यों का बुकलेट सॉल्व करा रहा हूँ, अब कुछ विद्यार्थी का बुकलेट एस है, किसी का पी है, इसलिए सभी विद्यार्थियों को मैं बताए दे रहा हूँ कि वे अपना बुकलेट कैसे मिलाएंगे, क्योंकि प्रश्न आपके टोटल वही हैं, आपके प्रश्न जो है इधर उधर करके दिए हुए हैं, बुकलेट सेम नहीं है बच्चों। लेकिन मैं गारंटी लेता हूँ पूरा एक भी प्रश्न बाहर का किसी भी बुकलेट में नहीं है। भाई ये है कि प्रश्न आपका इसमें मान लो जो पहला प्रश्न दिया हुआ है, पहले नंबर पे जो दिया हुआ कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय उदाहरण एक, ये हो सकता है आपके प्रश्न में ये 20 नंबर पे दिया हो, 25 नंबर पे दिया हो या फिर 30 नंबर पे दिया हो। इसलिए आपको केवल एक प्रश्न आपको अपना बुकलेट उठाना है, उसमें केवल एक प्रश्न आपको ढूंढ लेना। मैंने मैं जो पहला प्रश्न दिया हुआ कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय उदाहरण है, तो सिंपली ये वाला क्वेश्चन आपको अपने बुकलेट में उठाकर ढूंढ लेना है। बस एक क्वेश्चन आप ढूंढ लीजिए, फिर उसी के नीचे आपको मिलान करते चले जाना है। पूरे क्वेश्चन आपको मैचिंग मैचिंग मिलते चले जाएंगे, कोई भी आपका एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं। आप इसी तरह अपना बुकलेट आपको सही से मिलान कर लेना है। चलेगा हम तेजी से जो है इसका हम सॉल्व कराए दे रहे हैं। ये आपका क्यों बुकलेट है, ठीक है, क्यों बुकलेट जिनका विद्यार्थी को इसी तरह अपना आंसर की देखेंगे, अन्य विद्यार्थी जो अपना एक क्वेश्चन केवल ढूंढ लेंगे अपने बुकलेट में और सभी प्रश्न के मिलते चले जाएंगे नीचे की ओर से, ठीक है। चलेगा हम प्रश्न की चर्चा के ले रहे हैं। पहला प्रश्न आपका दिया हुआ कि बी एच यू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो है उदाहरण है, ये किसका उदाहरण है? यदि इसकी हम बात करें तो पहला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दिया हुआ है। ये जो उदाहरण है ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ये जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय है का उदाहरण है। पहला ऑप्शन एकदम सही इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि इग्नू है, इग्नू है एक क्या है, इग्नू जो है एक क्या है, यदि इसकी बात कर ले तो ये क्या है, एक यह है ओपन यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ये आपका जो है मुक्त विश्वविद्यालय है, इसमें का डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि सबसे पुराना भारतवर्ष में राज्य विश्वविद्यालय है, इसमें जो विश्वविद्यालय आपके दिए हुए हैं, पूछा गया है जो आपके चार विश्वविद्यालय इसमें दिए हुए हैं स्टेट यूनिवर्सिटी, इसमें सबसे पुराना कौन सी यूनिवर्सिटी है, सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी कौन सी है, तो थोड़ा सा इस पर हम चर्चा करेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि इसमें से पुरानी यूनिवर्सिटी कौन सी है। आप चाहे तो इसका गूगल भी आप कर सकते हैं, जैसा कि आपकी avadh university पहले आपकी दी हुई है, उसी का पेपर ही मैं सोल्व करा रहा हूँ। तो ये यूनिवर्सिटी कब इसकी स्थापना हुई है, यदि इसकी हम बात कर ले तो अवध विश्वविद्यालय जो है, ये यूनिवर्सिटी जो है, इसकी स्थापना जो है ये बच्चों 4 मार्च 1975 में हुई है। किस कितने में हुई है? 1975 में जो है rmlau की स्थापना हुई है। अब दूसरा दिया हुआ है लखनऊ यूनिवर्सिटी। अब बच्चों लखनऊ यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई है? इसकी स्थापना हुई है अठारह सौ सिक्स सेवन सड़सठ में हुई है इसकी स्थापना। अब तीसरा दिया हुआ बॉम्बे यूनिवर्सिटी। अब बॉम्बे यूनिवर्सिटी की हम बात करें तो बॉम्बे यूनिवर्सिटी की जो स्थापना हुई है बच्चों, ये हुई है अठारह जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। किसमें हुई है? अठारह सौ सत्तावन, फाइव सेवन, अठारह सौ सत्तावन में इसकी हुई है बम्बई यूनिवर्सिटी की। अब मेरठ यूनिवर्सिटी आपका सी सी एस यूनिवर्सिटी है ये। यदि इसकी बात करें तो ये इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ पैंसठ में। कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में। आप देख लीजिए, मैं चारों यूनिवर्सिटी के मैं जो है जब भी इसकी स्थापना हुई है, स्टेब्लिश हुई है, इसका मैं सन लिख चुका हूँ। ये अवध विश्वविद्यालय जो है ये उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापना इसकी हुई है, और जो है आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी जो है अठारह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई है, और मेरठ यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ पैंसठ में हुई है, और बॉम्बे यूनिवर्सिटी जो है बच्चों उन्नीस ये अठारह सौ सत्तावन में स्थापना हुई है। तो आपको सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी कौन सी लग रही है? आशा करता हूँ अठारह सौ सत्तावन ही आपको सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी इसमें आपको दिख रही होगी, इसलिए बॉम्बे यूनिवर्सिटी ही इन चारों में से सबसे पुरानी स्टेट यूनिवर्सिटी है। इस चारों के चारों स्टेट यूनिवर्सिटी ही, ही है, इसलिए बॉम्बे यूनिवर्सिटी जो है सबसे पुरानी जो है यूनिवर्सिटी है। ये जो है अठारह सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी, अठारह जुलाई अठारह सौ सत्तावन में, इसलिए इसमें का सी विकल्प एकदम सही होना चाहिए। फिर अगले प्रश्न में बढ़ेंगे, जो कि आपका दिया हुआ कि राधा कृष्णन आयोग की सिफारिश आई थी। राधा कृष्णन आयोग की सिफारिश जो आई थी कब आई थी बच्चों? यदि इसकी बात करें तो ये आई थी उन्नीस सौ उनचास में। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि विश्वविद्यालय आपका जो दिया हो यूनिवर्सिटी आपका एटोनॉमी मीन्स क्या होता है? यदि इसकी बात कर ले तो यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय एटोनॉमी मीन्स क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है? यदि इसकी हम बात करें तो बहुत ही महत्वपूर्ण भी आपका क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ है पाँच नंबर क्वेश्चन है। ये जो autonomy with a in university भी होगा, अभी autonomy with a the university system भी होगा ये, और एटोनॉमी जो है in related to the outside agencies ये भी होगा, यानी बाह्य संस्थाओं में जो यूनिवर्सिटी होती है ये भी होगी, और जो है विश्वविद्यालय समूह के संबंधित जो है स्वतंत्रता जो है ये भी होगी। ये सभी इसमें का ऑप्शन सभी ही सही लग रहे हैं, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन जो बच्चे कोड करके आए हुए होंगे एकदम सही रहेगा उनका विकल्प।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के जो फाउंडर कौन है, यदि इसकी हम बात कर ले तो बहुत ही महत्वपूर्ण भी आपका क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी प्रश्न आया हुआ था बच्चों। ये आपका छह नंबर क्वेश्चन के जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के जो संस्थापक हैं मदन मोहन मालवीय जी हैं। इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों। जो विद्यार्थी सी ऑप्शन कोट करके आए हुए हैं एकदम सही उसका ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन दिया हो कि यूसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। ये मैंने आपको education के पेपर मैंने पढ़ाया भी था जो इसका फुल फॉर्म। यदि इसकी बात कर ले तो इसे हिंदी में जो है विश्वविद्यालय अनु, अनुदान आयोग कहते हैं। कितनी बार मैंने आपको समझाया था यूसीजी के बारे में। तीसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा, इसका फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन होता है इसका फुल फॉर्म। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था, बहुत ही इजी प्रश्न था, सभी पढ़ाया ये भी क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इसको भी हम देखेंगे कि भारत में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का जो है प्रारंभ किसने किया था। यदि इसकी हम बात कर ले तो भारत में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का जो प्रारंभ किया था महात्मा गांधी द्वारा किया गया था। अब इसमें का जो है डी ऑप्शन सही होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। आठ नंबर का जो है डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, या फिर गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा भी हो सकता है। चलेगा अगले प्रश्न में पढ़ेंगे कि भारतीय संविधान में प्रस्ताव है, भारतीय संविधान में प्रस्ताव क्या है? स्वतंत्रता का भी प्रस्ताव है, समानता का भी है, न्याय का भी है, इसलिए डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। उपयुक्त तो सभी इसमें का एकदम राइट विकल्प है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि वैदिक काल में शिक्षा का जो माध्यम था, वैदिक काल में जो शिक्षा है किस भाषा में दी जाती थी बच्चों, वो दी जाती थी संस्कृत भाषा में। इसमें का पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, ठीक है। ये आपका दस नंबर क्वेश्चन आपका हो गया। फिर अगले प्रश्न में बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ ग्यारह नंबर के वेद शब्द का अर्थ क्या होता है। वेद शब्द का अर्थ होता है एक्वायर्ड नॉलेज होता है। इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, ज्ञान प्राप्त करना रहता है, सी ऑप्शन एकदम राइट। इसमें का सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद है, सभी को पता होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका था, बहुत ही ईजी प्रश्न था। ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीनतम या फिर सबसे पुराना आप इसको कह सकते हैं ऋग्वेद है, पर ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन आपका हो गया। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि वैदिक कालीन में शिक्षा दी जाती थी। वैदिक कालीन में जो शिक्षा दी जाती थी गुरुकुल में दी जाती थी, गुरुकुल में दी जाती थी। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि वैदिक काल में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था। वैदिक कालीन में जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चों था वो क्या था, अगर इसकी हम बात कर ले तो ये आपका चौदह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है। चौदह नंबर क्वेश्चन का बच्चों ऑप्शन जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो भौतिक सुखों की प्राप्ति करना ये भी ऑप्शन हो सकता है और मोक्ष की प्राप्ति करना ये भी ऑप्शन, ये दो में से ऑप्शन बच्चों इस इन्हीं दोनों में से होना चाहिए, क्योंकि नौकरी की प्राप्ति और धन की प्राप्ति तो बिल्कुल नहीं इसका उद्देश्य था। भौतिक सुखों की प्राप्ति या फिर मोक्ष प्राप्ति, ये ही दो ऑप्शन इसमें से हो सकते हैं इसका उद्देश्य वैदिक काल में। मेरे हिसाब से सी ऑप्शन होना चाहिए, इसलिए आप सी वाला ही लगाइएगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि शिक्षा क्या है। शिक्षा जो है विज्ञान और कला दोनों है, ठीक है, ये दोनों है, इसलिए इसमें का जो है सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का।
फिर मानव जीवन में शिक्षा का कार्य क्या है? मानव जीवन में जो शिक्षा का कार्य है, चरित्र निर्माण भी है, प्राकृतिक योग्यताओं का विकास भी करना है, व्यक्तित्व का विकास सभी हैं, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का राइट विकल्प रहेगा। सोलह नंबर क्वेश्चन का, देखिए मैं education के पेपर सॉल्व करा रहा हूँ, बहुत सारे पेपर माइनर के हुए हैं एक साथ में, बहुत सारे सभी देखा जाए तो सभी सब्जेक्ट का माइनर पेपर हुआ है। जो विद्यार्थी उनका सब्जेक्ट अलग है या फिर जिन विद्यार्थियों का education पेपर नहीं है, हिस्ट्री का है या फिर सोशियोलॉजी का है या फिर हिंदी का है, इंग्लिश का है, वे अपना answer key यदि सॉल्व कराना चाह रहे हैं अपना पेपर तो मुझे Telegram पर भेज सकते हैं, मैं उसका answer key जो है जल्द से जल्द प्रोवाइड करने का प्रयास करूंगा। ठीक है, आप जो है मुझे पीडीएफ बनाकर जो पेपर आप मुझे Telegram पर भेज सकते हैं, वहाँ पे मैं उसका answer key जल्द से जल्द प्रोवाइड कर दूंगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि शिक्षा का विषय क्षेत्र है। शिक्षा का जो विषय क्षेत्र बच्चों है वो शिक्षा दर्शन भी है, शिक्षा का समाजशास्त्र भी है, शिक्षा मनोविज्ञान भी है, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का एकदम राइट होना चाहिए ऑप्शन। शिक्षा का औपचारिक साधन क्या है? शिक्षा का जो औपचारिक साधन बच्चों वो है पुस्तकालय। अठारह नंबर क्वेश्चन आपका जो दिया हुआ है, शिक्षा का जो है औपचारिक साधन क्या है? पुस्तकालय, इसमें का डी ऑप्शन एकदम राइट होगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि समुदाय शिक्षा का साधन है। समुदाय शिक्षा का साधन क्या है? यदि इसकी हम बात करें तो समुदाय शिक्षा का जो बच्चों साधन है, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है ये औपचारिक यानी फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों है, इसलिए इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का भी। फिर चलचित्र है, चलचित्र क्या है? यदि हम इसकी बात कर ले बीस नंबर क्वेश्चन की, चलचित्र क्या है? चलचित्र जो है शिक्षा का निष्क्रिय साधन भी है, शिक्षा का जो व्यावसायिक साधन भी है, शिक्षा का अनौपचारिक साधन भी है, इसलिए डी वाला इसमें कभी एकदम राइट होना चाहिए, डी ऑप्शन इसमें का एकदम राइट है। समाचार पत्र एक है, समाचार पत्र एक क्या है? यदि इसकी हम बात कर ले तो समाचार पत्र एक है, ये क्या है? इक्कीस नंबर क्वेश्चन का जो दिया हुआ बच्चों, ये शिक्षा का औपचारिक साधन, शिक्षा का अनौपचारिक साधन दोनों है, इसलिए आपको डी वाला इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट दोनों। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि फ्रोबेल के अनुसार माताएं होती हैं, फ्रोबेल के अनुसार जो माताएं होते हैं आइडियल टीचर होती हैं, आदर्श महिलाएं यानी अध्यापिकाएं होती हैं, पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। दूरस्थ शिक्षा है, दूरस्थ शिक्षा कौन सी है बच्चों? यदि इसकी हम बात कर ले तो दूरस्थ शिक्षा कौन सी है? ये आपका तेईस नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है। दूरस्थ शिक्षा जो आपकी है अनौपचारिक शिक्षा है, इनफॉर्मल शिक्षा है, education है, ठीक है, और अनौपचारिक शिक्षा है, इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट। यूनेस्को किस स्तर की संस्था है? यूनेस्को जो है, यूनेस्को जो है किस स्तर की शिक्षा है? यह है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा, इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, इंटरनेशनल। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, चलेगा इसको भी हम देखेंगे। चौबीस नंबर क्वेश्चन हो गया। पच्चीस नंबर आपका क्वेश्चन दिया गया निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा जो है संबंधित है, ये किस यानी किस एज तक ये दी जाती है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा बच्चों? ये छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक दी जाती है, पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया कि प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा जो है मानी जाती है, ये मानी जाती है वैदिक शिक्षा से, ठीक है, इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि एजुकेटम का अर्थ होता है, एजुकेटम का जो अर्थ होता है बच्चों वो होता है ट्रेन होता है, ट्रेंड, ठीक है, ट्रेनिंग होता है, ठीक है। जो आपका ट्रेन यहाँ से दिया हुआ है, ट्रेनिंग इसका यहाँ से होना चाहिए, प्रशिक्षण देना। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा एजुकेटम का अर्थ। एडम के अनुसार शिक्षा है, एडम के अनुसार जो शिक्षा बच्चों है बाइपोलर प्रोसेस है, ठीक है, यानी द्विमुखी प्रक्रिया है। इसमें का जो है दूसरा ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि शिक्षा के तीन अंग कौन कौन से हैं। अगर इसकी हम बात करें तो शिक्षा के जो तीन अंग हैं, टीचर, स्टूडेंट एंड कोरिकुलम, इस ये तीन अंग हैं। इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों, शिक्षक, शिक्षार्थी एवं पाठ्यक्रम, इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट। प्राचीन काल में शिक्षा आधारित थी, प्राचीन काल में जो शिक्षा बच्चों आधारित थी किस पर आधारित थी, टीचर पर आधारित थी, ठीक है। इस वक्त अब टीचर कहते हैं, पहले जो गुरुकुल में रहते तो गुरु कहते थे, वही उसी गुरु को अब जो है आधुनिक काल में टीचर कह दिया गया इंग्लिश भाषा में, इसलिए जो है गुरु थे, ठीक है। प्राचीन काल में जो शिक्षा आधारित थी गुरु पर आधारित थी, इसलिए जो गुरु किस प्रकार की शिक्षा सिखाते हैं बच्चों को, इसलिए उसी उन्हीं पर ही आधारित थी, इसलिए टीचर इसमें का ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों, शिक्षक पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया होगा कि प्रशिक्षण से मनुष्य में सुधार लाया जा सकता है। प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग में improve of human being is, यदि इसकी हम बात करें तो ये जो हो जाएगा कार्य कुशलता, पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों, पहला ऑप्शन लगाइएगा, ठीक है, इकतीस नंबर क्वेश्चन का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इसको भी हम देखेंगे कि शिक्षा को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं। ये तो देख लीजिए फूड न्यूट्रिशन का ही पेपर आ गया। शारीरिक भी कारक भी है, मनोवैज्ञानिक और पर्यावरणीय सभी इसके कारक ही हैं, फैक्टर ही हैं, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर राज्य की दृष्टि से शिक्षा का कार्य क्या है, राज्य की दृष्टि से जो शिक्षा का कार्य बच्चों हो ये क्या है, यदि इसकी हम बात कर ले तो राज्य की दृष्टि से देखा जाए हिसाब से शारीरिक विकास है या फिर मानसिक विकास या फिर नागरिकता की शिक्षा है या फिर व्यवसायिक विकास है। व्यवसायिक विकास तो बच्चों हो नहीं सकता, ठीक है। नागरिकता की शिक्षा ये हो सकता है, मानसिक विकास और शारीरिक विकास, शारीरिक विकास देखा जाए तो ये भी मुश्किल ही है, इन दोनों दो में से होना चाहिए। और मेरे हिसाब से जो है नागरिकता की शिक्षा ही होनी चाहिए, इसमें मैं कंफर्म नहीं हूँ। यदि किसी भी विद्यार्थी को इसका सही आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में अपना जो है आंसर बता दीजिए, उसको मैं पिन कर दूंगा, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से नागरिकता की शिक्षा होना चाहिए, क्योंकि राष्ट्र की दृष्टि से, राष्ट्र की दृष्टि से देखा जाए तो प्रत्येक नागरिक को शिक्षित होना ही अनिवार्य रहता है, इसलिए सी ही ऑप्शन सही होना चाहिए। चलेगा, हम देखते हैं अगले प्रश्न की ओर कि शिक्षा जीवन चलने वाली प्रक्रिया है, ये शिक्षा का व्यापक अर्थ है या फिर संकुचित अर्थ है। यदि इसकी हम बात करें तो शिक्षा जो है आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है, यानी education is life long process, ये जो है शिक्षा का व्यापक अर्थ है बच्चों, शिक्षा का जो है व्यापक अर्थ है, पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। चौंतीस नंबर क्वेश्चन का पहला ऑप्शन एकदम राइट।
अगला क्वेश्चन पैंतीस दिया कि घर बालक की प्रथम पाठशाला है या किसका विचार था? या विचार था पेस्टालॉजी का, ठीक है, पेस्टालॉजी का विचार था। इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों। पैंतीस नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन एकदम राइट। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि इग्नू प्रदान करती है, इग्नू जो प्रदान करती है दूरस्थ लर्निंग भी है, ठीक है, और डिस्टेंस टीचिंग, ओपनिंग लर्निंग, ये सभी प्रोवाइड करती है, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का राइट रहेगा बच्चों। जो विद्यार्थी उपरोक्त सभी लगा क्या है एकदम सही ऑप्शन है। आधुनिक पूर्व शिक्षा के जन्मदाता है, आधुनिक पूर्व शिक्षा के जो जन्मदाता है बच्चों कौन है? वो है फ्रोबेल। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। आधुनिक पूर्व शिक्षा के जो जन्मदाता है फ्रोबेल है जी हैं, पहला ऑप्शन एकदम राइट। सैंतीस नंबर क्वेश्चन का। पूर्व प्राथमिक शिक्षा जो होती है पूर्व प्राथमिक स्कूलों के प्रकार है, पूर्व प्राथमिक शिक्षा जो है स्कूलों के प्रकार हैं, किंडरगार्टन भी है, मॉन्टेसरी स्कूल भी है, नर्सरी स्कूल सभी हैं, इसलिए डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याएं हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा की जो प्रमुख समस्याएं हैं बच्चों, आर्थिक समस्याएं, पाठ्यक्रम की समस्याएं और प्रशिक्षित अध्यापकों की जो है समस्याएं सभी कहीं ना कहीं देखा जाए, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर किंडरगार्टन का अर्थ है, किंडरगार्टन का जो अर्थ है बच्चों, ये पार्क ऑफ चिल्ड्रन या फिर शिक्षक का पार्क या फिर माता पिता का पार्क, एक हिसाब से देखा जाए तो किंडरगार्टन का अर्थ होता है बच्चों, ये होता है गार्डन ऑफ चिल्ड्रन, यानी गार्डन ऑफ चिल्ड्रन कह सकते हैं, अभी पार्क ऑफ चिल्ड्रन भी कह सकते हैं, इसलिए पहला ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूनेस्को का जो मुख्यालय है कहाँ स्थित है बच्चों? ये जो स्थित है पेरिस में स्थित है। दूसरा ऑप्शन एकदम सही, पेरिस। पेरिस कहाँ पड़ता है बच्चों? फ्रांस में पड़ता है, ठीक है, पेरिस में स्थित है। अगला क्वेश्चन दिया कि अनुच्छेद इक्यावन ए में है, इक्यावन ए में क्या स्थित है बच्चों? इक्यावन ए में जो स्थित है ये क्या है? ये है मौलिक कर्तव्य इसमें रखा गया है, ठीक है, मौलिक कर्तव्यों को जो है अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। और मौलिक अधिकार बच्चों दिया हुआ है, कुछ विद्यार्थी इसमें जो है दोनों ऑप्शन कोड करके आए हुए होंगे, उनका गलत ऑप्शन हो गया, क्योंकि जो मौलिक कर्तव्य जो बच्चों है ये है अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत रखा गया है। और मौलिक कर्तव्य की यदि हम बात करें बच्चों तो ये कब रखा गया, कौन कौन से अनुच्छेद में? ये बारह से लेकर अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक, अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस के अनुच्छेद में जो है मौलिक अधिकार रखा गया है। और मौलिक कर्तव्य जो है इक्यावन ए के में रखा गया है, इसलिए इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि भारतीय संविधान में कितने प्रकार के मौलिक अधिकार हैं? भारतीय संविधान में कितने प्रकार के मौलिक अधिकार हैं बच्चों? छह प्रकार के हैं। बहुत ही इजी प्रश्न आया था, कराए मेरा प्रश्न है, इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, छह मौलिक अधिकार होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन दिया हुआ चौवालीस की शिक्षा जो है, शिक्षा विषय है, शिक्षा विषय है, किसकी विषय है बच्चों? यदि इसकी हम बात कर ले तो ये जो विषय है ये आपका है, आपका ये विषय जो है आपका कंकरेंट लिस्ट का है, समवर्ती सूची का है, इसमें का जो सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि राष्ट्रीय एकीकरण को प्रभाव यानी विकसित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? यदि इसकी हम बात कर ले तो वो है education, बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। फिर मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है बच्चों राइट ऑफ इक्वालिटी यानी समानता का अधिकार है ये, इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस बच्चों कब मनाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। योग दिवस जो मनाया जाता है इक्कीस जून को मनाया जाता है, सभी को पता होगा, इसमें का सी ऑप्शन एकदम राइट। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि मूल शिक्षा की आवश्यकता के कारण है, मूल्य शिक्षा की आवश्यकता के जो कारण है देश के दुखद भविष्य हेतु के लिए भी है और व्यक्ति के सुखद भविष्य के लिए भी है और समाज के सुखद भविष्य के लिए भी है। सही, इसमें का सभी ऑप्शन एकदम राइट है बच्चों, डी लगाइएगा एकदम सही रहेगा, ठीक है। सॉरी, इसमें से आप फिर से देख लीजिए, मूल शिक्षा की आवश्यकता के कारण है, कारण इसमें पूछा है, ठीक है। यह देश की दुख यानी सुखद भविष्य हेतु, व्यक्ति की सुखद भविष्य हेतु, समाज के सुखद भविष्य हेतु, बिल्कुल बिल्कुल इसमें का डी ही ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, डी ही एकदम लगाइएगा, एकदम सही विकल्प है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि मानव जीवन के मूल्य है, मानव जीवन के मतलब मूल्य की बात करें तो आपके कर्म और अर्थ काम ये सभी इसके मूल्य ही हैं, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि आपका एनसीईआरटी के अनुसार मूल्य कितने प्रकार के होते हैं? एनसीईआरटी के अनुसार बच्चों मूल्य कितने प्रकार के होते हैं? इस आप ये जो प्रश्न दिया हुआ है इसमें मैं कंफर्म नहीं हूँ, इसलिए ये जो क्वेश्चन है मैं छोड़े दे रहा हूँ आप लोगों के लिए। इसमें का कौन सा ऑप्शन सही है यदि आपको पता है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उसका मैं जो कमेंट को मैं पिन कर दूंगा, क्योंकि लिए इस, इस क्वेश्चन का मुझे जो है स्पष्ट आंसर नहीं पता है, इसलिए ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए स्पेशली छोड़े दे रहा हूँ, ठीक है। इसका जैसे मुझे आंसर पता होता मैं कमेंट बॉक्स में मैं ही इसका पिन कर दूंगा, ठीक है, आंसर इसका। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि बालक में जो है मूल शिक्षा देने की विधियां हैं। बालक में जो है मूल शिक्षा देने की जो विधियां बच्चों हैं यह रोल पे और स्टिमुलेशन दोनों है, इसलिए इसमें का जो सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन एकदम राइट। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कि बालक में मूल्यों का विकास करने का मुख्य साधन है। बालक में मूल्यों का विकास करने का जो मुख्य साधन है परिवार, समाज, विद्यालय सभी हैं, इसलिए डी लगाइएगा एकदम सही रहेगा इसमें का। भारतीय संविधान की किस धारा में मूल्य के बारे में चर्चा की गई है? भारतीय संविधान की किस धारा या किस आर्टिकल में जो है मूल्यों के बारे में चर्चा की गई है? यदि हम इसकी बात करें बावन नंबर क्वेश्चन की, तिरपन नंबर क्वेश्चन की, तो ये छत्तीस आर्टिकल छत्तीस में इसकी चर्चा की गई है, इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि संस्कृत एक प्रक्रिया है, संस्कृत एक प्रक्रिया है, किसकी प्रक्रिया बच्चों? ये जो है सतत की भी प्रक्रिया है, बिल्कुल है, संचय की भी, प्रति प्रतीकात्मक की भी प्रक्रिया है, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का राइट रहेगा, लगाइएगा डी वाला ऑप्शन। फिर संस्कृत का जो प्रभाव होता है, ये क्या प्रभाव होता है? संस्कृत का प्रभाव जो होता है ये शिक्षा के उद्देश्यों पर भी होता है, पाठ्यक्रम पर भी होता है, विद्यालय पर भी होता है, इसलिए डी ऑप्शन इसमें कभी एकदम राइट रहेगा। ये प्रत्येक समाज की संस्कृत होती है, प्रत्येक समाज की जो संस्कृत होती है बच्चों डिफरेंट होती है, भिन्न होती है, इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, पृथक होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है सत्तावन नंबर क्वेश्चन की, आपका एनईपी 2020 के बाद आपका जो है एम एच आर डी का जो क्या नाम है, यदि इसकी हम बात कर ले तो इसका जो नाम है, यदि इसकी हम बात कर ले तो इस इसमें जो नाम होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ education होना चाहिए, शिक्षा मंत्रालय होना चाहिए, इसमें का जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इसको भी हम देखेंगे, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन को बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है कि किनका जन्मदिन जो है अध्यापक यानी टीचर्स डे के रूप में मनाया जाता है, वो मनाया जाता है सर्वपल्ली डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का। इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, बहुत ही ईजी प्रश्न आया था ये। कि शिक्षा का कार्य क्या होता है बच्चों? शिक्षा का जो कार्य होता है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास या फिर सर्वांगीण विकास, ये होता है कंप्लीट डेवलपमेंट होता है, सर्वांगीण विकास होता है बच्चों, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया होगा कि भारतीय संविधान जो है कब पारित हुआ? भारतीय संविधान जो है बच्चों कब पारित हुआ, यदि इसकी हम बात कर ले तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ये ऑप्शन नहीं है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ये ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, क्योंकि जो बच्चों ये जो है भारतीय संविधान जो पारित हुआ था, यदि इसकी बात करें तो ये जो क्वेश्चन दिया हुआ साठ नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ बच्चों, ये जो है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास इसमें एकदम राइट विकल्प रहेगा, क्योंकि इस दिन जो है इस सन में जो है ये जो है ग्रहण किया गया था, ग्रहण किया गया था ये संविधान जो, ठीक है, और 26 जनवरी 1950 को जो है ये पारित हुआ, इसलिए इसमें का जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। जो ऑप्शन बी लगा के एकदम राइट है उनका विकल्प। फिर अगला क्वेश्चन दिया होगा कि भारतीय संविधान में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है, किस अनुच्छेद में इसका प्रावधान बच्चों है? यदि इसकी बात करें तो पैंसठ इकसठ नंबर क्वेश्चन की, तो ये जो दिया हुआ है अनुच्छेद 45 के तहत इसको रखा गया है, इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, अनुच्छेद आर्टिकल 45, ठीक है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या जो है एक क्या है, ये जो है एक ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, ठीक है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, राज्य विश्वविद्यालय है ये। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि नायक का मुख्यालय जो है कहाँ स्थित है? नायक का मुख्यालय स्थित है कहाँ स्थित है? हैदराबाद में स्थित है बच्चों, इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा तिरसठ नंबर क्वेश्चन का।
सॉरी, फिर से सुन लीजिए, ऑप्शन गलत हो जाएगा। नैक का जो हेड ऑफिस जो है ये बेंगलुरु में स्थित है बच्चों, हैदराबाद में नहीं है। इसमें का बी लगाइएगा एकदम सही रहेगा, बेंगलुरु, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि आपका एनसीटीई के जो है कितने केंद्रीय क्षेत्रीय केंद्र हैं, यदि इसकी बात करें तो चार इसके केंद्रीय क्षेत्र हैं। कौन कौन से हैं, किस इसके क्षेत्र की हम बात करें तो ये जयपुर में एक इसका क्षेत्र है, बेंगलुरु में है, भुवनेश्वर में है और भोपाल में, चार इसके क्षेत्र हैं। इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। कौन सा जो है सबसे बड़ा जो है राज्य बोर्ड है, यूपी बोर्ड सबसे बड़ा जो है राज्य बोर्ड है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, अपना ही बोर्ड सबसे बड़ा है। अगला क्वेश्चन भी दिया हुआ है कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा दी जाती है बच्चों, ये छः वर्ष की आयु तक दी जाती है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा छियासठ नंबर क्वेश्चन का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इसको भी देखेंगे कि यूनेस्को संबंधित है। यूनेस्को किससे संबंधित है? यूनेस्को जो संबंधित है education, साइंस, कल्चर सभी से संबंधित है। डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, जो विद्यार्थी लगा के एकदम सही ऑप्शन। फिर विश्वविद्यालय अनुदान पर्याप्त करते हैं, विश्वविद्यालय जो है अनुदान पर्याप्त करते हैं, किससे पर्याप्त करते हैं? यूसीजी से, क्योंकि यूसीजी का फुल फॉर्म ही है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ठीक है। इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही, यूसीजी। फिर अगला क्वेश्चन दिया कि राज्य बोर्ड संचालित होता है, राज्य बोर्ड जो संचालित होता है ये जो स्टेब्लिश होता है फिर संचालित होता है, यदि इसकी बात करें तो ये जो संचालित होता है स्टेट गवर्नमेंट यानी गवर्नमेंट के द्वारा होता है, राज्य सरकार द्वारा होता है। बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि यूपी बोर्ड का मुख्यालय स्थित है। यूपी बोर्ड का जो मुख्यालय है प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है, ठीक है, मुख्यालय यही है प्रयागराज, जिसमें का बी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन की दिया हुआ कि मिड डे मील जो रिलेटेड है, जो मिड डे भोजन संबंधित है, ये संबंधित है प्राथमिक शिक्षा से, ठीक है, प्राइमरी education से संबंधित है, क्योंकि उन्हों के उन्हीं के लिए इस जो है मिड डे भोजन जो है सरकारी स्कूलों में देखते आप देखा होगा, ये अभी भी चलाया जाता है सरकार के द्वारा। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर राष्ट्रीय शिक्षा आयोग माना जाता है, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग जो माना जाता है कोठरी आयोग माना जाता है, ठीक है, कोठरी कमीशन, इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर लास्ट में एक और क्वेश्चन दिया हुआ कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो संबंधित है बच्चों, ये प्राइमरी शिक्षा संबंधित है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का पहला ऑप्शन एकदम सही। ये आपका जवाहर नवोदय जो विद्यालय जो है शिक्षा प्रदान करता है, किस स्तर की शिक्षा प्रदान करता है बच्चों? कक्षा छः से लेकर बारह तक की शिक्षा जो है निःशुल्क प्रदान करता है। इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
नवोदय विद्यालय जो है संबंधित है, किससे संबंधित है? सीबीएसई बोर्ड से संबंधित है बच्चों। इसमें का ए ऑप्शन एकदम सही रहेगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन एकदम सही, पूरा का पूरा मैंने आंसर की प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। सभी विद्यार्थी अपना आंसर की मिला लेंगे, हो सकता है एक दो प्रश्नों के उत्तर मुझसे गलत हो गए होंगे तो आपको कमेंट कर देना है, कोई भी दिक्कत नहीं है, हम उसको भी देख लेंगे। इसलिए सभी विद्यार्थी अपना आंसर की मिला लेंगे, वीडियो को दोस्तों में भी शेयर कर देंगे, इससे वो भी अपना आंसर की सही से मिला लें। और जिन भी, भी पेपर जिसका भी यूनिवर्सिटी का यानी rmlau के जितने अन्य भी पेपर हुए थे माइनर के, यदि वो भी अपना आंसर की देखना चाह रहे हैं तो मुझे Telegram पर अपना पेपर जो है पीडीएफ बनाकर भेज सकते हैं, मैं उसका आंसर की प्रोवाइड करने का प्रयास करूंगा। मिलता हूँ अन्य वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.